मैं मसीही लोगों से सुनते सुनते ठक चुका हूँ भाई पॉल मैं बहुत ही निर्बल हूँ आप कहते हैं भाई पॉल आपने अपना प्रचार ये कहते हुए शुरू किया कि आप कमजोर हैं तो हम क्यों नहीं कह सकते पर मैं आपको इसका वाक्यान या इसका अर्थ बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले आप निर्बल नहीं हैं और मैं ये साबित कर सकता हूँ पिछले हफ़ते में आपने कितना समय परमेश्य के वचन में बिताया कि आप उसको जाने और प्राक्ना में ये जाना के परमेश्य रोज़ उसके काम के बिना आप इसको पूरा नहीं कर सकते हैं देखिए ये बड़ा असान है ये कहना कि मैं निर्बल हूँ आपकी समस्या ये नहीं कि आप कमजोर है आपकी समस्या ये है कि आप समझते हैं कि आप बलवन्थ है और मैं आपके आत्मिक जीवन को देखकर ये थाबित कर सकता हूँ आपने देखा हमारा समस्या ये नहीं कि हम बहुत निर्बल हैं पर दो हमारा समस्या ये है कि हम अपनी निर्बलताओं को जानते नहीं हैं क्या आप इसे देखते हैं इसलिए मसीही इतिहास में दास दासी जो परमिश्यों की और से अद्बुद्रिती से इस्तमाल हुएं उन सब लोगों में एक बात समाने हैं कि वे अपने निर्बलताओं को जानते हैं अब ये बात मैं आपको बताना चाहता हूँ और ये बहुत बहुत महतपूर्ण है निर्बलता सामर्थ के लिए कोई रुकावट नहीं है प्रन्तु निर्बलता आत्मिक सामर्थ के लिए एक सोत्र है पर दिक्कत गलत प्रतिक्रिया है सब से पहले हमें ये बात जानने की जरूरत है कि हर एक निर्बल है हमारे प्रती नयनियम में जो भी मांग है वो एक साधारन मनुष्य के लिए वो करना असंबव है अब इससे पता चलता है कि हम सब एक समांग है मैं आप स्परजन जॉन पाइपर हम सब हर कोई निर्बल है अब आप अपनी निर्बलता को एक बहाने के लिए इस्तमाल नहीं कर सकते क्योंकि हर कोई हमारे जैसे निर्बल है कोई भी इस तरह चल नहीं सकता है कोई भी नहीं सो जान लीजिए कि हम निर्बल है तो सवाल है कि फिर हम करें क्या बहुत से मसीही नर्बल होने के लिए मूँ बनाते हैं क्योंकि ये ज्यादातर मसीही लोगों के द्वारा कहा जाता है कि वो नर्बल है दूसरे लोगों के द्वारा भी ये बात आम तौर पर कही जाती है क्योंकि वे इस बात को पाप के लिए एक बहाना करके इस्तमाल करते हैं बट सही मानसिकता वो है जो अपने निर्बलता को पहचानता है और वो निर्बलता परमेश्र की और लेकर जाती है उसी घड़ी परमेश्र की और लेकर जाती है कि वो जरिया है, वो मददगार है, जिसका होने का वो दावा करता है, और वो ही एक मातर हमारा बचाओ है, वो किसी चीज का लालच करते हुए हम बच्चों को सब कुछ नहीं देता है, परन्तो उसकी लालसा हम ही है, सो समस्या ये है कि हम नहीं जानते कि हम कमजोर हैं, या फि कर देखते हैं आपका हिर्दे आपको दोश देता है और शैतान आपके हिर्दे की मदद करता है मैं कल रात किसी से मिला और लंबे समय तक मेरी उनसे बाचित चलती रही एक प्यारी चोटी बच्ची मेरे पास आई वो अपनी निर्बलताओं को जानती थी वे अपने दोश जा ख़िती है और शैतान के कारे के अनुसार और कई रात हिर्दे हमको दोश देता है और वो अपने आपको एक सजा के डिप्बे में रखती थी जबभी विपाप करती थी हम इस समय के परमेशुर के पास नहीं जा सकते आप परमेशुर का यू मन फिर आया और आज आपने फिर से दोराई और अब आप परमेश्व का पीछा कर रहे हैं आप पाखंडी हैं क्या यही नहीं है जो हम करते हैं सोचते हैं हम पाप करते हैं जो हमने पहले भी किये हैं जिसके लिए हमने पश्यताब भी किया और हम यह ऐसा सोचते हैं कि हमें कुछ समय के लिए अपने आप जब मैं ये पाप करता हूं, उसी घड़ी मैं परमेशों के पास जाता हूं, और ना सिर्फ माफी मांगता हूं, मैं उमीद भी करता हूं कि मुझे माफी मिलेगा, क्या ये पाखन नहीं है, हम ऐसा ही सोचते हैं, क्या परमेशर को हमने माफ करने वाली मशीन समझा है नहीं ये बिब्लिकल है ये बाइबल पर आधारित है मेरा ये प्रचार उन लोगों के लिए नहीं है जिनके जीवन में कोई बदलाव नहीं आता जो ऐसे कहें वा परमेशर अगर इतना भला है तो क्यों ना मैं पाप करता रहूं और फिर वापिस जाकर परमेशर से माफी मांगता रहूं जाहर सी बात है मैं ऐसे लोगों से बात नहीं कर रहा है मैं सही मसीही लोगों से बात कर रहा हूं जो सच में ऐसा बनना चाहते हैं जो वो नहीं है पर जब वे अपने आपको दोशी देखते हैं अपने आपको निर्बल देखते हैं और अपने आपको वो ही पाप दोहराते हुए देखते हैं और वो यहाँ पर रुकते हैं और सोचते हैं कि शायद थोड़े दिन बाइबल प भड़ी वो है जब मुझे पता चला कि जब मैं पाप करता हूँ जो मैं हमेशा करता आ रहा हूँ मेरी पहली प्रतिकिरिया यही होती है कि मैं मसी से लिपट जाओ एक बिखारी के जैसे नहीं ऐसे इस विचार से नहीं कि है परमेशर मैं यहां हूँ मुझे सजा दो नहीं मैं मसी को पकड़ लेता हूँ और उससे कहता हूँ मुझे तुमारे वाइदों पर विश्वाश है हाँ मैं एक अलग स्तर पर हूँ मैं अजाद हूँ मैं एक संत हूँ और मैं आदम से अलग किया हुआ हूँ विवस्था का सजा मुझ पर नहीं है सब कुछ उस पेड़ पर खतब हुआ जिस पर मसी मेरे लिए मरा वो मुझे जानता था उसने संपूर्ण माफ किया है मैं अजाद हूँ ये सच में शांदार है